मेरा नाम, पूरा नाम जो है मेरा इंजीनियर नफीस चांद है और अभी फ़िलहाल मैं भाजपा के अल्पसंख्यक प्रकोष्ठ के मैं प्रदेश का प्रवक्ता हूँ।
अच्छा।
जी। और मेरा ग्राम मझौल हुआ जो महसी विधानसभा में पड़ता है, नौहट्टा ब्लॉक में पड़ता है। और मैं पिछले दस सालों से कर, करीब जो है उससे पहले भी जनसेवा करता था, लेकिन पिछले दस सालों से मैं BJP से जुड़ा हुआ हूँ। पहले मैं अल्पसंख्यक मोर्चा का जिला का अध्यक्ष था, उसके बाद प्रदेश का प्रवक्ता हूँ फ़िलहाल। अभी जो है हम लोग, हमारे BJP का जो संगठन है वो हम लोग पिछले बार भी यानी मतलब 2015 के जो विधानसभा चुनाव हुआ था उसमें भी और इस बार भी पूरा हम लोग कार्यकर्ता और पूरा जिला सहरसा जो हम लोग पूरा कोशिश किए कि ये सीट जो है, जो महसी का जो सीट है वो भाजपा के कोटे में आवे, लेकिन उस इस मामले में हमें निराशा हासिल हुई।
ये सर ये गठबंधन की इतनी दिक्कतें क्यों? मतलब जगह जगह मैं जा रहा हूँ या जिन लोगों से बात कर रहा हूँ बहुत ज़्यादा इशू आ रहे हैं, तो ये क्या ऊपर से ही तय हो जाता है या आप लोगों से कुछ वो लिया जाता है?
देखिए, कहीं ना कहीं निराशा होती है हम जैसे कार्यकर्ताओं को। हम भाजपा से जुड़े हुए हैं, हमारा एक साल का पहले का पहले ही सारा कार्यक्रम और सारा शेड्यूल फिक्स होता है हमें, और हमें उस हिसाब से वर्क लेवल जो है हम उस हिसाब से हमें एकदम बिल्कुल बैलेंस करके चलना होता है। और हर महीना जो कम से कम अगर हर महीने हमारी पार्टी में बिना मतलब चुनाव के समय जो चार से पाँच दिन मीटिंग करना है हर महीने, उसके अलावा ग्रास रूट लेवल से लेकर के हम लोग अपर मोस्ट लेवल तक हम लोग काम करते हैं। और आप यकीन नहीं करेंगे, एक बूथ सबसे जो लोअर मोस्ट जो लेवल है बूथ में, बूथ में हम लोग जो है पन्ना प्रमुख बनाते हैं। मतलब एक, एक पेज जो होता है वोटर लिस्ट का, वो पेज में कितने कौन ऐसे लोग हैं जो उसके प्रमुख हैं, उसका मतलब इतना आप समझ सकते हैं कितनी गहराई तक जाते हैं। तो BJP का कार्यकर्ता इतनी गहराई से लेकर के पूरे पाँच वर्ष तक वर्षों तक काम करता है, और जब समय आता है तो हमारे जेडीयू के जो नेता है उसको ले लेते हैं, तो हम लोग आक्रोशित होंगे कि नहीं होंगे ये बताइए। हम लोगों को निराशा हाथ लगी कि नहीं निराशा? आज अगर मैं लोजपा ऑफिस में हूँ तो इसका सबसे बड़ा कारण है कि मैं यहाँ पे वहाँ पे जेडीयू के और हमारे nitish kumar के एक तरह से मनमर्जी के खिलाफ आया हूँ। और मैं मुझे पता चला कि आदरणीय चिराग जी जी
ना भाई साहब मेरा प्रश्न ये था कि मैं पूछ रहा था कि आप लोग से इनपुट लिया जाता है या ऊपर से ही तय कर दिया जाता है, ये कैसे काम करता है?
नहीं सर, हम लोग से इनपुट लिया गया था, हमारे संगठन से जुड़े जुड़े हुए जो लोग हैं भाजपा के, वो वो बाजाबता हम लोग से राय मांगी थी। हमारे माननीय प्रखंड अध्यक्ष से भी राय मांगा गया था, जिला अध्यक्ष से भी मांगा गया था, हम लोगों से भी मांगा मांगा गया था और बहुत ही बेसिक लेवल में मांगा गया था। लेकिन कोई फ़ायदा उदा नहीं है, जो राय मांगा गया था उसका कोई रिजल्ट कभी दिखने को तो नहीं मिलता है ना। पिछले बार भी हमें निराशा मिली, इस बार भी निराशा मिली। हम लोगों को क्या है, मैं बता रहा हूँ ना, मैं दो बार सरकारी नौकरी से इस्तीफ़ा दिया हूँ। अब मैं बीटेक होल्डर हूँ, एम बी ए होल्डर हूँ। मेरा मन है जनसेवा करने का, सब कुछ त्याग करके इस लाइन में आया हूँ, भाजपा से जुड़ा हुआ हूँ और टिकट ये कोटे में नहीं आ रही है। बड़ा ये लग रहा है कि हम लोग कहाँ हैं, हमारा करियर कहाँ है। मेरे मास्टर साहब हमारे जो है पिताजी हैं, और मैं, मुझे जो स्टैंडर्ड में उन्होंने पाला, मैं बड़ा कभी कभी आश्चर्य मतलब ये लगता कभी कभी अचंभित हो जाता हूँ कि मैं अपने बच्चों को उस लाड प्यार से और उस स्टैंडर्ड में नहीं पाल सकता। अभी जो मेरी स्थिति है, इसलिए कि मुझे जो कॉपरेशन उस हिसाब से नहीं मिल रहा है। यहाँ पे कुछ ऐसे लोग हैं, कुछ ऐसे गठबंधन साथी हैं, माननीय nitish kumar जी सिर्फ बोलते हैं, सामने नहीं कुछ फ्रंट पे दिखता है, समझ रहे हैं ना, धरातल पे कुछ भी नहीं दिखता है, ये चीज़ हमें लगता है।
अच्छा मैं मैं अच्छा जो जेडीयू से टिकट दिया गया शाह जी को उनकी दावेदारी कैसी लग रही है आपको?
जी। देखिए, उनकी दावेदारी साफ साफ, पहली बात तो हम ऐसे दावेदार हों कोई भी जो जनता के लिए जोर से, जोर शोर से आवाज़ उठावे। वो ऐसे बूढ़े हैं कि वो तो मतलब दस कदम ठीक से चल भी नहीं सकते, वो क्या जनता की आवाज़ उठाएंगे? कहीं कोई कुछ घटना हो गया वो क्या जा पाएंगे, कहीं कुछ मुआवजा वाली बात हो क्या बोल पाएंगे? वो तो खुद अपने सेहत से, सेहत ने उनको जवाब दे दिया है। ऐसे बूढ़े कैंडिडेट को उन्होंने टिकट देने का काम किया, जिन्हें ये ना भाजपा कार्यकर्ता का ठीक से नाम तक नहीं पता, वो कैसे सामंजस्य स्थापित कर पाएंगे, ऐसे कैसे सीट जीती जाएगी? सब हम लोग बहुत रोष में है भाजपा के पूरे महसी विधानसभा के कार्यकर्ता, और इसका परिणाम स्वरूप हम लोग जो है भाजपा कई लोग जो है यहाँ पे आए हुए हैं इसी आक्रोश में कि हमारे राष्ट्रीय लोजपा के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष है आदरणीय चिराग बाबू, वो हमारी बात को सुने और ये सीट जो है लोजपा के खाते में करें। बस यही विनम्र निवेदन है। ये सब लेकर के हम लोग अल्पसंख्यक लोग और पासवान भाई लोग और जो है क्या नाम है भाजपा के कार्यकर्ता एकजुट है। यहाँ पे करीब हम लोग पैंसठ सत्तर लोग यहाँ पे आए हुए हैं और पिछले पंद्रह दिन से स्ट्रगल कर रहे हैं। हमारा सब कुछ फाइनल हो गया था, लेकिन पिछले तीन चार दिन से वहाँ से rjd का टिकट जो है रज्जाक।
अभी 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 क्या परिस्थिति लग रही है ljp के टिकट?
जी सर, अभी परिस्थिति आप देखिए, कुछ देर पहले जो घटनाएं हुई, अभी ये परिस्थिति हुई कि तीन चार दिन पहले जो है rjd ने अपना जो कैंडिडेट है उसका नाम जो है वो पब्लिश किया, जो वो गौतम कृष्ण का नाम वो किया। ये चाहते थे गौतम कृष्ण यादव का नाम, ये चाहते थे कि हमको टिकट मिले, मतलब पूर्व विधायक और पूर्व मंत्री जो हैं अब्दुल गफूर साहब, वो चाहते थे कि मतलब उनके परिवार के लोग चाहते थे कि अब्दुल रज़ाक को हो, लेकिन अब्दुल रज़ाक के पास जो है इतनी एबिलिटी नहीं है कि वो दो आदमी चार आदमी के बीच भी ठीक से बात कर सके, और इस चीज़ को तेजस्वी जी ने पहचाना और इसी के वजह से वो वहाँ के पूर्व बीडीओ जो है नौहट्टा के थे, उसने रिज़ाइन दिया था, उसके वजह से उनको टिकट दिया।
ये ये बहुत सारी जानकारी हो रही है।
जी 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 सर।
बहुत अच्छी बात है कि इतनी सारी जानकारी आप बता रहे हो।
जी सर। जी जी जी
कोई एक दो बात आप मुझे बताओ अपनी विधानसभा के बारे में जो आप सोचते हो कि ये विशिष्टता है आपकी या आपको इसलिए टिकट दिया जाना चाहिए ऐसा कुछ मुझे बताओ।
जी सर। बिल्कुल बिल्कुल सर। जी सर। सर मैं तो सबसे पहले ये कहना चाहूँगा कि हमारे समझ से हम अपने विधानसभा में सबसे यंग ब्लड हैं और सबसे पढ़े लिखे शिक्षित हैं, और सबसे बड़ी बात कि मैं टेक्निकल एजुकेटेड हूँ। हो सकता है कोई और भी पढ़े लिखे हो, इसके मैं कंफर्म जानकारी नहीं रखता हूँ, लेकिन मैं टेक्निकल एजुकेटेड हूँ, मास्टर डिग्री एमबीए कर रखा हूँ और बीटेक इंजीनियर हूँ। और एक इंजीनियर जी
ए, ए, एक एक मिनट क्या मुद्दे क्या हैं और आपके पास निदान क्या है उनके?
सर, वहाँ के जो मुद्दे हमें दिख रहा है वो बांध के भीतर जो सात पंचायत है वो काफ़ी फ्लड अफेक्टेड एरिया है। साल के छः महीने जो है वहाँ पे वहाँ का लोग जो है ठीक से रात में सो नहीं पाते कि कब जो है वहाँ का घर गिर जाए, सीपेज का एरिया है, कब नदी जो है काट ले उसके घर को, इस तरह की समस्या है। वहाँ के जो विधायक है आप यकीन नहीं करेंगे, पाँच साल में पाँच बार भी नहीं उस इलाके जाते हैं और बस चुनाव आते ही वो अपना किसी तरह जो है वो अपना रा, राजनीति करके किसी तरह वोट का वोट लेने का काम करते हैं। यहाँ की प्रमुख समस्या है। उसके अलावा जो चंद्रायन रेफरल हॉस्पिटल है वहाँ पर सर जो है रेफरल हॉस्पिटल का दर्जा अब छीन लिया गया। लालू प्रसाद जी अपने समय में जो है सर बनाए थे, लेकिन उसके बाद एक भी डॉक्टर वहाँ नहीं रहते हैं। हम लोग हालांकि हमारी सरकार थी, हम लोग बहुत आवाज़ उठाए, लेकिन होता क्या है सर, जो आपके विधायक हैं, जो आपके मतलब सांसद हैं, उनको प्राथमिकता दिया जाता है, उन लोगों को उठाना चाहिए। हमारी आवाज़ चूँकि हम कोई जनप्रतिनिधि नहीं है, हमारी आवाज़ ठीक से सभा में पहुंच नहीं पाती, विधानसभा या लोकसभा में। ऐसी ऐसी स्थिति में जो विधायक है उनका जिम्मेवारी है कि इस तरह का काम करें सारा जो समुदाय। जी जी बिल्कुल जी।
बहुत बहुत धन्यवाद और शुभकामनाएं आपको कि आपकी आवाज़ में और जोर आए और आप आगे।
जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका भी कि आपने मुझे समय दिया और मुझे समझा इस लायक।
आप देख रहे थे TFP News. अगर आप हमें यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारा पेज लाइक कीजिए। सभी खबरों को और विस्तार से पढ़ने के लिए हमारी वेबसाइट the fourth flood dot in को विजिट कीजिए और बाकी की खबरों के लिए देखते रहिए TFP News. बहुत बहुत धन्यवाद।